रोज कूदते हैं रेंगल में कभी कभी लीविक में भी आया करो बहुती कमाल का मोड आया है उड़ूड़ू कर पेटिया चमकाया करो अगर रोज खाओगे एक चीज को तो लगने लगेगा फिका पेटिया पेटिया चमकेगी जब उचलेगा अपना सिका दोनों हाथों में गन लेकर चला देंगे अगर कोई भी बंदा दिखा भागने की कोशिस की तो जब तक पेटि ना चमके तब तक करते रहेंगे पिछा नफरत ने करके दूर दिलते साथ नी वाईयो एक बात बोलू तो कैसे हो मेरे पब जीवाड़े वाईयो तो भाईयो ये वाड़ी वीडियो बहु ज़्यादा खतरना कोने वाली है वाई क्यूंकि हम आये थे भाई लिविक में और आपको तो पता है कि या प्रे कैसा मोड है जो कि आपको पापागा हेलिकोप्टर बना सकता है मतलब आप उड़ने लग जाओगे अब मुझे जाती यह दो चटर मटर मिली थी लेकिन कुछ देर के बाद मुझे मिल गई उजी ओरम यहां से निकलते है अब यह बोटनी सोच रही थी कि हम इसको पर पोज करेंगे ल वूट वूट खरीद के और पापागी परी बन जाओंगे और लिविक में खुले आसमान में उड़ती रहूंगी अब आग आया तो यहां पर भई फायर होने लग रही थी किसी ने एक बोट के ऐसी तैसी की थी तो बंदा भी यही था अब यह नहीं पता कि एक बंदा आया नो दो ग्यारा होने की सोच रहा था और मुझे लग रहा था कि यह अपने चुन्नू मुन्नू टुन्नू के साथ आया लेकि नहीं भई यह के लाया था और अब इसका मन भी नहीं कर रहा था पेट्टी चमकवाने का लेकिन भई हम तो किसी दूसरे के नोक्यों बंदों को नहीं चोड़ते तो अपने वाले को कैसे चोड़ेंगे अब इसको टपका कर और इसको लूट कर भई हम आ जाते हैं यहाँ पर और यह अनिमेशन देखो भई मतलब क्या ही गजब का एनिमेशन है कास ऐसा एनिमेशन भई हमें जब भी देखने को मिलता जब कोई बंदा नोक हो जाता और हम उसको न इसी तरे से मारते अब मुझे यहाँ पर भई बहुत कुछ मिल गया था उड़ने वाली सकती मिल गई थी भई पापा के हेलिकोप्टर बन गए थे हम और M249 भी मिल गई थी वीडियो में मजा है तो लाइक के बटन को कर देना किल और अपने दिल के विचार भी लिख देना फिर तुमारी कमेंट पर आएगा मेरी तरफ से एक दिल अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया गरो भाई ना आएगा तुमारे घर कोई बिल और यह देखो भई एक को नो करके हम चारों के चारों उस पर तूट पड़ते हैं और यह भाई साब यहां पर बेठा हुआ था कोणे में तो इसको भी नई टपकाते मैं सोचता हूँ कि भई इसको बचाने के लिए इसके टीमेट यहां पर आएगे तो इसको भी छोड़ द आगे थे भई सायद इसके टीममेट आ गए थे भाई किल्च और तुम तो अन्याय करते हो उड़ उड़कर बंदों की पेटियों में पित्तर वरते हो अभी इस भाई की भई पेटि मैंने पहले भी चमकाई थी और दुबारा से फिर भई मुझे आउसर प्राप तुआइस की पेटि चमकाने का तो डबल मज़ा आया भाई मुझे अभी इस चुन्नु भाई साब को जो इतना मज़ा आ गया आशिरुवाद लेने में कि ये फिर से आ गया भाई इसको मैंने पहले भी आशिरुवाद दिया था और ये देखो भाई ये भाई साब जो है सर्माकर यहा के गरवाड़ों ने इसका ऐसा नाम रख कर मुझे जाने दो भाई किल्चोर अब वहाँ पर भाई अमारे दो बाद उर्योद्धा जो है भाई नोख हो चुके और ये सोच रहा था कि हम इसको छोड़ देंगे तो सजा तो भाई सभी को मिलेगी अब एक भाई साब आग्या आगया था लेकिन भाई इसको टपकाने का सोब आग्या प्राप्त मुझे नहीं हुआ और जो बंदा यहां से भाई अमेजब से प्रेशान करने लग रहा था अब उसकी करड़ाई है अब आज लीविक वास्यों की तिन तिन बार पेटिया चमका कर लीविक में लठ गाड देंगे भाई अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब के बटन पर भूकर ताल कर दो एक मिलियन होते ही इरेंगल में अनर्जी ड्रिंक बाट देंगे अब आज लीविक में भाई इस जंग है पर ना बिल्कुल बंदों की बरसात ओने लग रही थी एक के बाद एक बंदा मिलने लग रहा था अब उस साइड एक चुन्नू वाईसा बाग गये थे ओड्रोप देखो वाई कितना प्यारा लग रहा है अब राइट से भी भाई फायर की किसी ने तो तुमारा भाई बच गया और ये भाई साब जो भाई बच कर भागने की सोच रहा था अब इसकी तो पेटी चमका दे थी और याँपर मेरी हैल्थ बहोत कम हो गई थी और अमारे दो नम्बर और वंदों की सोड सी बढ़ दी और जब हैल्थ कम हो तो हम अनर्जी ड्रिंग पीचते हैं इरेंगल होया लिविक हम खुल के जीते हैं और भई जो यह यह एमारे रेंडम टीम मेट थे वह एक नमबर दो नमबर तो इनकी कुंडली में मुझे दोस लग रहा था दो नमबर को फिर से किसी ने आशिरुवाद दे दिया और इसको भई अमारे एक नमबर ने नो कर दिया था तो इसकी पेटी हमने चमका दी वैसे भी हमें पेटी या चमकाने में बहु ज़्यादा मज़ा आता है लेकिन जब मज़ा नहीं आता भई जब ऐसी ऐसी हरकते होती हमारे साथ मतलब दिल चोर भाई भाई भ्याज मारे किल चुराने में लगे हुए थे और इस बाई साब को देखो भई या पर एंटी ना ठीक करने आया वा था तो इसकी भी पेटी चमके गी अब मैं हूँ सूपरमेन इरेंगल की बोटनी का फैन जो लेवे पंगा उसकी पेटी चमका कर निकाल दूसका भैन अब ये लीविक वासी भाई दूबारा पुनर जनम ले लेकर यहीं पर आने लग रहे थे और आग्ये से भी भाई किसी ने मुझे मारने की साजिस रची तो इसकी भी ऐसी तैसी करेंगे भाई पेले कुछ जड़ी बूटिया लगा लेते है और ये है आम जिन्दगी तुचुक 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 और ये है हराम जिन्दगी अब ये भई साइद ये पूछने चला गया था कि मिले बाबु ने ताना ताया तो मैंने इसको भई 5 mm की गोडिया खिला दी अब उपर से भी एक बंदे की आवाज आने लग रही थी और ये इच्छा दा रिनाग भई किसी के गम में अनर्जी ड्रिंक पी के याँ पर लेटा हुआ था तो इसको मैंने मुक्ती दे दी और अब आ जाते हैं उसी जंगे पे अब इस भाई के खोपड़े में लगी भाई ये गोड़ी और ये भाई टपक गया क्यूंकि इसको मैंने पहले भी डैमेज दे दिया था तो ये लो था अब उनको टपकाने के बाद भाई हम आ जाते हैं आगे और यहाँ पर भाई किसी ने ना स्नाइपर मारी भाई मुझे मेरे कान के पास से गई तो बच गया लेकिन भाई अब ये नहीं बचेंगे देखना यहाँ पर बिल्कुल तबाई होने वाली है मैं हूँ सुपर मैन चुन्नू मुन्नू की पेटी का फैंज और यहाँ पर भाई हमने चुन्नू मुन्नू टुन्नू की ऐसी तैसी करद्यबिन का एक लास्ट बंदा बचा था तो उसे भी टपकाएंगे लेकिन मेरी हेल्थ कम थी तो पहले जड़ी बूटिया लगा लेते है भाई और देखो मैंने जैसे ही जड़ी बूटि लगाई तो उस साइड से भाई किसी ने फाइर की और मेरी एक मिड किट का नुकसान हो गया भाई तो अभी अभी हेल्थ की थी और भाई उसने फिर से मुझे डैमेज दे दिया बहु ज़्यादा और मेरी वेस्ट हेल्मेट बिलकुल डैमेज हो चुका था बिलकुल ना के ब्राबबर हो गया था तो मैं हूँ सूपरमेन बोटणी का फैन बिच क्या हूँ बाई किल्चोर ऐसी पेटिया चमकात करो अभी इस बाई को यही निपता की बंदे आने कहां से लग रहे अभी इसकी तो पेटि चमका दी थी और अब बचा था एक लास्ट बंदा जिसे बाई मैं 400 की स्पीड में डूंडता हूँ लेकिन बाई मुझे ओ बंदा कहीं पर भी नहीं मिला और जिसको मिला उसने उसकी पेटि चमका दी विनर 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 दाल रोटी डिनर तो उमीद है आपको आज किये गेम प्ले वीडियो बहुँ ज़्यादा पसंद आई होगी आपको 17 सी किल्लो मजा आई गया होगा उमीद करते है तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो अपने हात्तों को मत रोको लाइक और सब्सक्राइब के बटन को ठोको और अपने दोस जोर मचाएगा तब आई और अगर अभी तक इंस्टाग्राम पर फोलो नहीं किया है तो वहां पर भी कर ले ना भाई उसका भी लिंक जो है मैंने निच्चे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है